इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Tundra फॉरेस्ट के बारे में और Boreal फॉरेस्ट के बारे में। हम लोग जानेंगे कि tundra और Boreal फॉरेस्ट कहाँ पर सिचुएटेड है, उसमें किस तरह के जानवर वगैरह पाए जाते हैं और फॉरेस्ट और उसका क्या क्या फीचर्स है। Tundra का मतलब होता है बैरन लैंड, मतलब कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंटल कंडीशंस बहुत ज़्यादा सीवियर है, बहुत ज़्यादा कड़ा है, वहाँ पर ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी भी नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। और दो तरह का tundra होता है, एक होता है आर्टिक और एक होता है अल्पाइन। ये है tundra का अपना फॉर एक इमेज, जो कि देखो इसका फॉरेस्ट एकदम Coniferous Forest है, बहुत बड़ा बड़ा एकदम लंबा लंबा फॉरेस्ट है। ज़्यादा यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी जैसे कि रेन फॉरेस्ट में मिल देखने को मिलता है उतना नहीं देखने को मिलता है। और आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा स्नो, क्योंकि यहाँ पर बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। तो arctic tundra के बारे में अगर बात करें तो arctic tundra जो है नॉर्थ हेमिस्फीयर में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अलास्का में मिलता है, यूरोपियन यूरोपियन रसिया में मिलता है, साइबेरिया में मिलता है और कनाडा में मिलता है। तो देखो ये है अपना अलास्का, यहाँ पे ये अलास्का कनाडा में मिलता है, यूरोपियन रसिया में मिलता है और कुछ कुछ नॉर्डिक कंट्रीज़ में भी मिलता है। और अगर हम लोग साउथ का बात करें तो साउथ में सदर्न ओश सदर्न पोल में, साउथ पोल में ये यहाँ पर कंटिन्यूस लाइन जो दिख रहा है आपको ब्लू ऐसा, वो यहाँ पर कम है और यहाँ पर ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर ओशियन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब आता है alpine tundra के बारे में। तो alpine tundra जो होता है वो हाई माउंटेन्स पे मिलता है, जैसे कि बहुत बड़ा एरिया था अपना साइबेरिया वगैरह, साइबेरिया वाला एरिया, ये साइबेरिया वाला एरिया है, ये रसिया वाला एरिया है और ये कनाडा और ये अल, अल, अपना अलास्का और ये साउथ पोल वाला। तो यहाँ पर जो बड़ा बड़ा माउंटेन्स है उसमें जो पेड़ पौधे होंगे उसको हम लोग बोलेंगे alpine tundra, ठीक है। और, और, और आर्टिक माउंटेन्स पे मेनली वो फाउंड मिलता है, ठीक है। अब फ्लोरा और फोना का बात करें कि पेड़ और पेड़ पौधे कैसे वहाँ पर मिलते हैं और जानवर कैसे मिलते हैं, जंगली जानवर। तो अगर हम लोग ट्रॉप वेजिटेशन का बात करें, वहाँ पर जो पेड़ पौधा है तो उसका अगर बात करें तो वहाँ पर मिलता है mainly cotton grass, sedges, dwarf heath. इसका Hindi मतलब क्या है मुझे भी नहीं पता, बट ये पता है कि विलो से बनता है क्रिकेट वाला बैट, ठीक है। और एनिमल का अगर बात करें तो स्क्वेरल मिलता है, छोटा छोटा होता है, लेमिंग्स मिलता है, मस्क ऑक्स मिलता है, रियन डियर मिलता है, पोलर आपका बियर मिलता है, ठीक है, पोलर बियर। और जो इसका ऑर्गेनिजम्स है, जितने भी इसका पेड़ पौधे हैं, उनका जो लाइफ है ना वो बहुत लंबा लंबा होता है। जैसे कि आर्टिक विलो का जो अभी हम लोग बात की उसका लगभग डेढ़ सौ से तीन सौ साल तक उसका लाइफ स्पैन रहता है, वो उतने दिनों तक रहता है। अब जितना इतना ठंडा है वहाँ पर, minus fifty degree, minus forty degree वहाँ पर ठंडा रहता है। तो इतना ठंडा को बचाने के लिए उसके पास क्या है ना, एपिडर्मल हेयर है, ये बायोलॉजिकल टर्म है, एपिडर्मल हेयर है, और उसके पास थिक क्यूटाइल होता है जिससे कि वो बच सके इतना चिलीनेस से, ठीक है। अब जो इसका जानवर है उसमें क्या खास बात है, तो उन जानवर के पास बहुत बड़ा बॉडी होता है और उसका टेल जो है वो बहुत छोटा होता है ताकि वो हीट कम रिलीज़ करे। उसका कान जो है वो बहुत छोटा होता है ताकि वो जो हीट है वो कम रिलीज़ करे और उसके अंदर में हीट रहे ताकि वो उतना ज़्यादा चिल्ली है जो पूरा जो टेम्परेचर जो उतना चिलनेस है उसको वो कम कर सके, ठीक है। इंसेक्ट जो है उसका लाइफ साइकिल छोटा होता है और वो ज़्यादातर गर्मी या फिर जो फेवरेबल टाइम होता है ईयर का उसी में वो निकलता है। ये है अपना Boreal फॉरेस्ट, ठीक है। Boreal फॉरेस्ट ये भी वहीं पर पूरा बर्फ़ जहाँ पर पड़ता है वहीं पर ये पूरा बर्फ़ आपको दिख रहा होगा, लंबा लंबा Coniferous ट्रीज जिसको आप बोल सकते हो वो है, ठीक है। यहाँ पर रेनफॉल काफ़ी होता है, कोल्ड रीजन है लेकिन रेनफॉल काफ़ी होता है, लंबा लंबा विंटर होगा, समर सीजन बहुत शॉर्ट होगा और ऐसे एरिया को हम लोग बोल सकते हैं Boreal Coniferous Forest, ठीक है। यहाँ पर एवरग्रीन प्लांट होगा जैसे कि स्प्रूस, Hindi मतलब मत पूछना, फिर और पाइन ट्रीज, ठीक है। यहाँ पर जो एनिमल्स मिलेंगे वो आएंगे आपका वुल्फ, बियर, रेड फॉक्स वगैरह वगैरह, ठीक है। इसका जो सॉइल है वो बहुत ज़्यादा पुअर होता है, बहुत ज़्यादा पुअर, बहुत ज़्यादा ख़राब टाइप का सॉइल होता है, क्योंकि यहाँ पर जो जो पौधे हैं, जो Coniferous नीडल है वो जब गिरता है तो वो डिकम्पोज होने में, उसको सड़ने गलने में बहुत टाइम लगता है। हम लोग के इधर जैसे ही पत्ता गिरता है दस दिन में सड़ के ख़त्म, लेकिन इधर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, धीरे धीरे यहाँ पर होता है, इसलिए सॉइल को न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल सकता है। दूसरा बात, यहाँ पर जो रॉक्स है उसका वेदरिंग भी बहुत कम होता है, बहुत ज़्यादा धीरे धीरे होता है, इसलिए उस सॉइल्स को न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाता, इसलिए सॉइल्स जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। यहाँ का सॉइल को, यहाँ का सॉइल जो है वो एसिडिक है, वो एसिडिक है कैरेक्टर में, और उसको मिनरल बहुत कम मिलता है, उसका जो, जो मिनरल्स है वो बहुत ज़्यादा कम मिलता है उन सॉइल को। अब इतना ज़्यादा कम अगर मिलेगा तो बात नॉर्मल कॉमन सेंस से आप बोल सकते हो कि यहाँ पर ज़्यादा खेती वगैरह, ज़्यादा खेती वगैरह यहाँ पर नहीं होता होगा। एक कारण और क्या है इतना डिफिशियंट मिनरल का, इतना कम मिनरल का, कि जो वाटर मतलब सॉइल के ऊपर जो वाटर है वो बस नीचे की ओर जाते रहता है, जाते रहता है, इसको ऊपर उठने का चांस नहीं मिलता है, इसको एवापोरेशन का चांस नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ रहा है। और इसलिए जो इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट न्यूट्रिशन है, जैसे कि न्यूट्रिएंट्स है, जैसे कि कैल्शियम हो गया, नाइट्रोजन हो गया, पोटासियम हो गया, ये सब कभी-कभी लीच्ड हो जाता है, मतलब ये सब सारे बह जाते हैं, ठीक है। अब जैसे हम बताएं कि यहाँ का सॉइल बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसलिए इसका प्रोडक्टिविटी और जो कम्युनिटी स्टेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा कम है एज रिस्पेक्ट टू अगर कंपेयर करें हम लोग दूसरे फॉरेस्ट इकोसिस्टम से तो, ठीक है। तो ये था अपना tundra ecosystem के बारे में और अपना कॉनिफोरेस्ट या फिर Boreal इकोसिस्टम के बारे में हम लोगों ने जानकारी प्राप्त की। एंड I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर आपको ये अच्छा लगा तो आप इसको लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, कुछ भी पूछना है बताना है तो कमेंट कर सकते हो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you very much.